नमस्का दोस्तू स्वागत है आपका हमारे चनल पीके गुरूजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैत का पिस्न डिसकस करेंगे तो हम यहां जिस पिस्न की बात करेंगे उसको पहले देख लेते हैं तो प्रस्न हमारा क्या है प्रस्न है कि धातू के बने एक घन की प्रतेख भुजा 12 सेंटीमीटर है इसे पिखला कर तीन छोटे घनों में ढाला गया है एदी इन मेंसे दो घनों की भुजाएं क्रमसा 6 सेंटीमीटर तसा 8 सेंटीमीटर हों तो तीसरे घन की प्रतेख भुजा क कितनी हैं थीक है पृष्लिण ने कहा कि कोई एक बड़ा घन था जिसको प्रहला या गया उस बड़े खन से उसने थीन छोटे छोटे खन с Ciao छोटे घन मनाएं उनमें से दो की भुझाने तो हमें दे दी है तीसरे घन की भुझा द É पूछी है तो सबसे पहली बात इस पुष्ण में ध्यान रखने बाली है कि जब हम बड़े घंद से छोटे छोटे घंद मनाएंगे तो जो बड़े घंद का आयतन होगा वह है तीन छोटे छोटे घंद की योग के बराबर होगा ठीक है बस यही आपको याद रखना है तो हम माल लेते हैं कि जो बड़ा बाला हमारा घंद है उसकी बज़ा ए ठीक है उसकी बज़ा को हम माल लेते हैं ए ए बराबर है 12 सेंटिमीटर और जो छोटे छोटे हमारे घंद है एक की बज़ा माल लेते हैं एक्स एक्स बराबर है 6 सेंटिमीटर दूसरी की बज़ा माल ले लेते हैं जैड जो कि हमें निकाल नी ठीक है इतना आपने लिख लिया अब इसके बाद हम क्या करेंगे जो हमने कंडिशन मताए थी क्या बताए थी कि जो बड़े घंड का आयतन होगा कि वह किसके वरावाल होगा कि तेन कि छोटे गहनों के आयतन का योग ठीक है जो बड़े घंड का आयतन होगा वह तीन छोटे छोटे घंड के आयतन के योग के बराबर होगा तो हमने वही चीजी लिख लिख ली है बड़े घंड की बज़ा हमने मानी है एक तो एकी पावर तीन तीन चोटे चोटे घन है एकस डॉय जेड भजावाले तो यहाँ पावर तीन लगा देंगे तो यहां आयतन निकल गया और यहोग करना है तो इन दोनों सब को ऐнакомें विर देंगे ठीक है तो यहाँ बड़े घन के आयतन अय बड़े घन का आ आयतन निकल आया वे तीन चोटे घ्णाओं के आरतनों का योग निकला आया अब यहां हम रख देंगे इसकी बेलू है 12 तो 12 का Q इसकी बेलू है 6 तो 6 का Q जिसकी बेलू है 8 8 का Q और यहां Z का तो हम निकालना है Z का Q हम जिव का त्यू रख देंगे ठीखे अब इसका Q निकालेंगे तो 12 का Q होता है 1728, 6 का Q होता है 216 और 8 का Q होता है 8, 8, 64 यह बजाएगा 512 और यहां होता है ZQ ठीक है इन दोनों को जोड़ देंगे 1728 बराबर 6 और 2 हो जाएगा 8, 1 और 1 मिलाके हो जाएगा 2, 5 और 2 मिलाके हो जाएगा 7, पिलस हो जाएगा Z की पावर 3 और यहां हम लगा ले देए, यहां था 1728 माइनस हो जाएगा 728 बराबर में तो है Z की पावर 3 और यहां माइनस करेगे तो यहां बज़ेगा पूरा पूरा 1000 बराबर हो जाएगा Z की पावर तीन अब एक हजार को कैसे ले सकते हैं यहां ले सकते हैं दस की पावर तीन बराबर है जैट की पावर तीन यह जैट की वैलू कितनी निकलेगी यह निकलेगी दस लगा जाएंगी सेंटिमीटर ठीक है तो जो तीसरा घन है उसकी भुजा निकलके कितनी आगई उसकी भुजा निकल के आगई 10 cm ठीक है condition से एक ही आपको याद रखना है कि जो बड़े घन का आयतन होगा वह तीन छोटे घनों के आयतन की यूग के बराबर होगा बस यहाँ पर फर्मू लगाया यहां भी फर्मू लगाया सबकी बैलू रखके हम solve करते गए तो हमें z बराबर 10 cm मिल गया यह हमारे तीसरे घन की पते घुजा की लंबाई निकल के आगई जो कि कितनी है 10 cm ठीक है तो ऐसे पिसनों को आपको इसी तरीके से लगाना है एक घन से जितने भी घन मनाए यहाँ आयतन उसमें हमेशा बराबर रहेगा ठीक है तो ऐसे ही knowledge बढ़ाने वाले वीडियो देख सबस्क्राइब एक जुजाए बहाँ